नमस्कार, आप सभी दर्शकों को धनतेरस और दीपावली की शुभकामनाएं। देखिए, अगर हम ओवरऑल कमोडिटी की बात करते हैं तो जैसे मैंने पहले भी कहा था कि प्राइजेस के अंदर, कमोडिटी प्राइजेस के अंदर एक बड़ी तेजी रहेगी और पिछले साल पैंडेमिक के बाद हमने एक अच्छी खासी तेजी देखी पूरे कमोडिटी पैक के अंदर, चाहे एग्री कमोडिटी हो चाहे नॉन एग्री कमोडिटी हो, कि ज़्यादा करके देखा जाता है कि कभी भी अगर पैंडेमिक स्ट्राइक होता है तो कमोडिटी या इन्फ्लेशन में काफ़ी बड़ा जंप आता है। और ऐसा ही कुछ हमने पिछले एक साल के अंदर देखा, पिछले दिवाली से अभी तक, कि कोई भी कमोडिटी हो सबने एक अच्छा डबल डिजिट रिटर्न दिया है। अब अगला साल काफ़ी क्रुशियल होना है। मैं अभी भी समझता हूं कि कमोडिटी की जो ये सुपर साइकिल है ये आने वाले सालों में कंटिन्यू चलेगी, बट जिस ढंग से पिछले एक साल के अंदर हमने जबरदस्त तेजी आती हुई देखी है, कहीं ना कहीं थोड़ी आशंका ये भी रहती है कि सप्लाई जैसे जैसे इम्प्रूव होगी और गवर्नमेंट के जो एक्शन लिए जा रहे हैं इसकी वजह से प्राइजेस के अंदर थोड़ा ठहराव आ सकता है। तो बिल्कुल अगले एक साल के लिए अगर हम बात करें या छोटे अवधि के लिए बात करें तो प्राइजेस के अंदर थोड़ा कूल डाउन जरूर आ सकता है, बट अभी भी जो एक सर्कुलर बुल रन बना हुआ है कमोडिटी में वो हमें लगता है वो कंटिन्यू रहेगा। तो अगले ही दिवाली तक के अगर हम पीक की बात करें तो देर आर सर्टन कमोडिटी जिस पे हमें ध्यान देना चाहिए। तो पहले हम एग्री से स्टार्ट करते हैं, क्योंकि एग्री के अंदर हमने बेतहाशा बड़ी तेजी आती हुई देखी है और ऐसी कुछ कमोडिटी अभी भी छिपी हुई है जिस पे हम ध्यान देकर अभी भी इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो सबसे पहली कमोडिटी आ रही है जीरा। जीरे में हमने देखा पिछले दो सालों में कैरी ओवर स्टॉक अच्छा होने की वजह से ज्यादा परफॉर्मेंस नहीं था, बट अब कहीं ना कहीं सोइंग में भी कमी आने की उम्मीद है और साथ में हमने देखा कैरी ओवर स्टॉक भी काफी कम हुआ है। कहीं ना कहीं एक्सपोर्ट डिमांड धीरे धीरे ओपन अप हो रहा है, जिस ढंग से पैंडेमिक के बाद कंजम्पशन धीरे धीरे बढ़ते जा रहा है। ओवरऑल हमारी फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस ये बताती है कि जीरा आने वाले कुछ महीनों के अंदर एक शानदार रिटर्न दे सकता है। तो जीरे में हमने टेक्निकली भी देखा कि प्राइजेस हजार रुपए की तेजी पिछले तीन महीने में दिखा चुका है। ये तेजी कंटिन्यू रहेगी और हमें लगता है कि प्राइजेस अठारह हजार तक का लेवल जीरे में हम देख पाएंगे। वहीं दूसरी कमोडिटी की अगर हम बात करें तो मसाले में से ही दूसरी कमोडिटी बनती है जिसका नाम है धनिया। धनिया में हमने पिछले एक साल में छप्पन सौ रुपए से आठ हजार तक की रैली ऑलरेडी आती हुई देखी। कैरी ओवर स्टॉक अभी भी कम है। इंटरनेशनल मार्केट की जो डिमांड है वो कहीं ना कहीं अगेन इंडिया पे दावेदार रहेगा। ओवरऑल डिमांड धीरे धीरे इंप्रूव होते हुए दिखाई दे रही है, जिसकी वजह से धनिया में सपोर्ट मिलता हुआ दिखाई देगा। इस बार का मौसम काफी इंपॉर्टेंट रहना है, जनवरी और फरवरी में, क्योंकि एक तरफ एक्सपोर्ट डिमांड रहेगी, दूसरी बार अगर वेदर कंडीशन में कुछ भी कंसर्न्स आता है तो धनिये में एक अच्छा खासा उछाल देखने मिल सकता है। नो डाउट पिछले कुछ दिनों में हमने कंसोलिडेशन देखा है, तो हो सकता है साढ़े सात हजार के करीब मिले तो वापस एक बाइंग एक्टिविटी बन सकती है। बट ओवरऑल हमें लगता है ये कमोडिटी बारह हजार तक का भी लेवल फरवरी के अंत तक दिखा सकता है। तीसरी कमोडिटी पे हम आ जाते हैं। तीसरी कमोडिटी कॉटन कॉम्प्लेक्स के अंदर है। ऑलरेडी कॉटन में हमने बड़ी तेजी देखी है, ऐसी कुछ तेजी कॉटन सीड ऑयल केक अर्थात कॉटन खल के अंदर बाकी है। कॉटन खल में हमने देखा कि प्राइजेस 2400-2500 के बीच में अच्छे से ट्रेड करता हुआ दिखाई दे रहा है। अराइवल प्रेशर से हो सकता है प्राइजेस में 100-200 पॉइंट की गिरावट अगर आ भी जाती है तो घबराने की बात नहीं, ये लेने की एक अपॉर्चुनिटी है जो हमें लगता है कि दिसंबर के अंत तक 2850, बट सबसे ज्यादा इसमें जो गेंस मिलना है वो आपको मिलेगा, अ, मार्च और अप्रैल में, जहां हम उम्मीद करते हैं प्राइजेस 3800 तक का भी लेवल दिखा सकता है। अब एग्री से निकलकर हम नॉन एग्री कमोडिटी में आ जाते हैं। अ, नॉन एग्री में पहली कमोडिटी है चांदी। चांदी के अंदर हमने ऑलरेडी पिछले साल भी एक अच्छा खासा रिटर्न्स बनते हुए देखा। हमने देखा प्राइजेस बत्तीस हजार का लो लगाने के बाद 77 का हाई भी लगाते हुए देखा, बट गिरावट भी उसी तर्ज पे आया। बट जिस ढंग से बेस मेटल में तेजी बनी है और इंडस्ट्रियल कंजम्पशन बढ़ रहा है, आने वाले साल में वापस चांदी में एक अच्छी बैट बन सकती है, जिस ढंग से गोल्ड सिल्वर रेशियो में गिरावट है। तो हमें लगता है चांदी में वॉल्टिलिटी बनी है, बासठ साढ़े बासठ की रेंज में मिलने पे आप लेके चल सकते हैं। अट्ठावन सत्तावन का एक बेस बना चुकी है प्राइजेस, और अप साइड में हमें एज ऑफ नाउ तो पिचहत्तर से छिहत्तर हजार का ही लेवल लग रहा है, बट हो सकता है प्राइजेस एक नया आयाम टच कर सकती है अगले एक साल में। वहीं दूसरी कमोडिटी है नेचुरल गैस। काफी सरप्राइज है बिकॉज नेचुरल गैस में हमने रैली भी काफी अच्छी देखी है, बट कहीं ना कहीं अब ये रैली खत्म होते हुए दिखाई दे रही है। तो हमारी सलाह रहेगी नेचुरल गैस में लेन ना करें, हायर लेवल पे बिकवाली की जा सकती है जो प्राइजेस में गिरावट दिखा देगी। ओवरऑल अगला साल कमोडिटी के लिए बेहतरीन रहेगा। नमस्कार।